प्रत्येक व्यक्ति के अंदर भगवान ने कुछ ऐसी चीज़ें दी हैं जो स्वाभाविक रूप से उसके पास हैं, लेकिन समय का, संसार का प्रभाव आने के कारण वे दिव्य गुण व्यक्ति के छिपे रहते हैं। मतलब दिखाई देता है व्यक्ति का क्रोध, उसका लालच, निर्दयता, कठोरता और तरह तरह की चंचलता, असंतोष, दूसरों के प्रति बदला लेने की भावना, तरह तरह की वक्रता, कुटिलता और अपने आप को ऐसा बनाकर व्यक्ति चल रहा होता है, किसी नियंत्रण को नहीं मानता। ये जो चीज़ें दिखाई दे रही होती हैं, ये व्यक्ति की वास्तविक चीज़ें नहीं हैं। मतलब ये हम वास्तव में इस तरह के नहीं हैं। हम कैसे हैं, अगर इसको पहचानना है तो निज गुण, निज धर्म, निज स्वरूप को पहचानने की चेष्टा कीजिए। वह चीज होती है जो जिसमें आपको 24 घंटे रखा जाए और उस स्थिति में आप ऊबे नहीं। जैसे आप उदास रहना, निराश रहना, ये आपका स्वभाव नहीं है। और इसमें आपकी ज़िंदगी रखी जाए तो आप कितने व्याकुल हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं, उस स्थिति में जिया नहीं जाता। लेकिन आशा में, उत्साह में व्यक्ति को रखा जाए तो ये आपकी ज़िंदगी को बढ़ाती है। मुस्कान में रखा जाए तो आपके क्षणों का पता नहीं लगेगा आपको। जब आपके जीवन में आशा है, होप है, और जब आपके पास प्रसन्नता है तो आप देखेंगे 24 घंटे आप उसमें प्रसन्न रहते रहते, आनंदित रहते रहते आपको समय का पता नहीं लगेगा। तो वो आपका वास्तविक स्वभाव है जिसमें जीने में आसानी होती है और जो आपको अंदर से इतना प्रफुल्लित कर दे कि आप उसमें टिके रहना पसंद करते हो। आदमी क्या चाहता है? मुझे संतुष्टि चाहिए, मैं बिल्कुल संतुष्ट होकर रहना चाहता हूँ। संतुष्ट कब होगा? जब उसके पास ये लगे कि जो है पर्याप्त है, जो भी प्राप्त है वो पर्याप्त है, जितना मेरे पास है वो पर्याप्त है, इससे अधिक और क्या चाहिए, मैं बड़ा संतुष्ट हूँ। लाइफ से सेटिस्फाई हो जाए व्यक्ति।
सेटिस्फाई होने के लिए, संतुष्ट होने के लिए व्यक्ति के अंदर वो गुण आ जाए कि बस सब है, क्या नहीं है मेरे पास, अब कहीं और दौड़ने भागने की जरूरत नहीं, सब है तो सही। तो ये आपके अंदर स्थिरता लाती है चीज, और इसमें आप टिके रहना पसंद करेंगे। असंतोष में आप नहीं टिक सकते। ये आपका संतुष्टि आपका निज स्वभाव है। तो ये आपकी जो वास्तविक चीजें हैं उनमें आपको अपने आप को टिकाना है। ये ध्यान रख लीजिए कि प्रेम आपका वह गुण है जिसमें आपको रखा जाए तो पूरी जिंदगी बीत जाए, आप उसमें उबेंगे नहीं। आप ये नहीं कहेंगे कि बहुत प्रेम का वातावरण चल रहा है तो चलो दुखी होने का वातावरण बनाते हैं, बहुत खुश हो लिए चलो अब जो है रोते हैं जाकर। कोई भी आदमी उस तरफ नहीं जाना चाहेगा। जो आपका वास्तविक रूप है उसमें टिके रहना और उसमें आपको खींचकर लेकर आना, यही गुरुजनों का कार्य होता है, ये धर्म का कार्य है, यही जीवन धर्म है। इस जीवन धर्म में आपको पहुंचना है। शांति आपका निज धर्म है, इसमें आप टिकिए तो आप देखिए ना, समय बीतते हुए जीवन जीते हुए कितना अच्छा लगेगा कि बड़ी शांति जीवन में, मन में शांति है, घर में शांति है, कार्य में शांति है, व्यवहार में शांति है, लेन देन में शांति है, काम धंधा सब शांति से चल रहा है। तो आप क्या कहेंगे? बहुत खुश हूं, सुख है, शांति है, प्रसन्नता है, प्रेम है, प्यार है, तसल्ली है जीवन में, और क्या चाहिए? जितना दिया भगवान ने, बहुत कृपा है उसकी। तो ये आपका निज स्वभाव है। और जब आप कहते हैं जो है बहुत थोड़ा है, मैं बड़ा दुखी, संतोष बिल्कुल नहीं है, क्या करें, बेचैनी बहुत बनी हुई है, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, तब आप कहेंगे बहुत दुखी। घर में शांति नहीं है तो बहुत मन दुखी है। बच्चा ठीक नहीं है, बेटे का दिमाग खराब चल रहा है, लड़ाई झगड़ा करता है, पत्नी के साथ अनबन है, घर में अशांति है, रिश्ते में अशांति है, काम धंधे वाले स्थान पे जाते हैं वहां भी झगड़े चल रहे हैं, तो अशांति अशांति। बाहर जाकर देखते हैं तो देश में अशांति चल रही है, पता नहीं इस दुनिया को क्या हो गया। तो आदमी क्या कहता, जीना ही मुश्किल हो गया, शांति नहीं है। जब शांति नहीं तो जीना मुश्किल, जब उदासी चल रही तो जीना मुश्किल, जब जीवन में घृणा, नफरत और बैर का वातावरण है तो जीना मुश्किल।
और जीना कब आसान? प्रेम भी है, प्यार भी है, शांति भी है, सुख भी है, सुकून भी है, चैन भी है, संतुष्टि है, चैन की नींद सोते हैं जी, और क्या चाहिए? तो आदमी क्या कहेगा, सोने की चैन मिले ना मिले, लेकिन चैन की नींद तो मिल जाए। अगर चैन की नींद हमारे पास हो गई तो सोने की चैन की कोई जरूरत नहीं, चैन की नींद चाहिए तो संतुष्टि है। जहाँ संतुष्टि है वहाँ सब कुछ है। ये जीवन धर्म है, ये निज धर्म है, यही निज स्वरूप है, जिसमें लाने के लिए महान पुरुषों ने इतने सारे विधान बनाए। आपके ग्रंथों में तरह तरह की विधियां बताई गई और गुरुजन आपको लेकर चलते हैं कि ध्यान में चलिए, आपके जीवन में ये सारी चीजें आए।